JTET परीक्षा 2024 छात्रों के मन में ये प्रश्न उठ रहे हैं कि क्या JTET परीक्षा इस साल हो पाएगी, यानी 2024 में कंप्लीट हो पाएगी, क्योंकि अभी तक नियमावली में संशोधन नहीं हुआ है और नया सिलेबस जारी नहीं हुआ है, जबकि JTET का फॉर्म है वो भी कंप्लीट अभी तक नहीं हुआ है, एडिट का ऑप्शन नहीं आया है। तो छात्रों के मन में ये प्रश्न चल रहे हैं कि JTET हो पाएगी या नहीं इस साल। आठ अक्टूबर को क्या है और चौबीस हज़ार जो भर्ती है कब तक आएगी, सिलेबस क्या रहेगा, ये जो मन में है, छात्रों के मन में ये प्रश्न उठ रहे हैं। सभी प्रश्नों का मैं एक एक करके जवाब देने वाला हूँ। देखिए, क्या JTET परीक्षा हो पाएगी? तो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि JTET परीक्षा तभी संभव है फ्रेंड्स जब 8 अक्टूबर को नियमावली पास हो जाए। 8 अक्टूबर को झारखंड कैबिनेट में बैठक है, झारखंड कैबिनेट की बैठक रखी गई है जिसकी अध्यक्षता हेमंत सोरेन जी करेंगे। 8 अक्टूबर को यदि फैसला आ जाता है नियमावली में संशोधन का, तो ये जो JTET परीक्षा है हो जाएगी। हालाँकि इसका नोटिफिकेशन पहले आया है, तो कोड ऑफ कंडक्ट या आचार संहिता लगने के बावजूद भी JTET का परीक्षा हो सकता है। लेकिन यहाँ पर एक प्रॉब्लम ये है कि अगर JTET के लिए नोटिस निकाला जाता है, एग्जाम का डेट निकाला जाता है, और इसी बीच अगर इसी बीच झारखंड में चुनाव होने स्टार्ट हो जाएँगे, ठीक है, चुनाव अगर स्टार्ट हो जाएगा तो पारा टीचर जो छात्र हैं, जो पारा टीचर हैं, वो JTET को रोकना चाहेंगे, क्योंकि वो कहेंगे कि हमें हमें टाइम नहीं मिला, हमें टाइम नहीं मिल रहा है क्योंकि हमारी ड्यूटी, इलेक्शन ड्यूटी हमारी है, इसलिए JTET की परीक्षा को आगे किया जाए। तो ऐसा हो सकता है कि पारा टीचरों के कारण JTET का परीक्षा को नहीं कंडक्ट करवाया जा सकता है, या ऐसा भी हो सकता है JTET का परीक्षा पहले जो नॉन पारा टीचर है उनको ले लिया जाए और जो पारा टीचर है उनके लिए अलग से ले लिया जाए, ऐसा भी हो सकता है, कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। तो JTET का परीक्षा में यही प्रॉब्लम एगो है कि पारा टीचर यदि कहने लगे कि हम लोग तो ड्यूटी में रहेंगे तो हमें पढ़ने का टाइम नहीं मिलेगा, इसलिए JTET का परीक्षा को एक्सटेंड किया जाए, तो ये जो है आपका JTET का परीक्षा फिर आगे बढ़ सकती है, चुनाव के बाद हो सकते हैं, ठीक है। और 8 अक्टूबर को क्या है, आठ, आठ अक्टूबर को मैंने बता ही दे दिया, बता ही दिया कि इस दिन झारखंड कैबिनेट की बैठक है, इस दिन नियमावली पास होगी, पास होने के बाद सिलेबस आपका आ जाएगा। हालाँकि सिलेबस में संशोधन हो चुका है, बस आना बाकी है। देखिए, और बहुत सारे छात्र कमेंट करते हैं कि चौबीस हज़ार भर्ती कब आएगी, तो ये बहाली होने के बाद आएगी, लेकिन इसमें ये नहीं कहा जा सकता कि ये बहाली आएगी उसके तुरंत बाद आएगी। मान लो कि नई गवर्नमेंट आती है कोई, ठीक है, नई सरकार कोई आती है, जेएमएम की सरकार नहीं आती है, तो ये चौबीस हज़ार भर्ती या जेएमएम भी आती है तो भी ये सरकारें टाइम लेती है। और मान लो कि दो हज़ार पच्चीस में नया सरकार बनेगा तो 2027 के आसपास में ये आ सकती है। मुझे नहीं लगता है कि ये बहाली जो अभी अभी ख़त्म हुई है इसके तुरंत बाद आए, लेकिन देखिए अगर हो जाता है तो अच्छी बात है। और अंतिम में आप लोग अभी पूछते हो सिलेबस क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा, तो आप लोगों को मैं बता देना चाहता हूँ 2016 का सिलेबस और 2013 का 2012 में जो JTET हुआ था वही सिलेबस सेम टू सेम है, थोड़ा मोड़ा डिफरेंस है। आप सी टेट का जो सिलेबस है उसको देख के पढ़ सकते हो, आपका सी टेट का भी फॉर्म भी आया हुआ है, इसको भी भर सकते हो। और JTET का सिलेबस यदि आपके पास नहीं है तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जाके इस सिलेबस को डाउनलोड करके देख सकते हो। ये सिलेबस आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैं कमेंट कमेंट बॉक्स में पिन कर दे रहा हूँ, उसको क्लिक कीजिएगा और ग्रुप में ज्वाइन कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, यही था आज का एक खबर जो मैं आपको देना चाहता था। JTET का परीक्षा तो सरकार लेना चाहेगी, वो पूरे दबाव में है, लेकिन यहाँ पर बात आती है पारा टीचरों की। यदि पारा टीचर कहने लगेंगे कि नहीं हम लोगों का इलेक्शन ड्यूटी है, तो फिर ये JTET का परीक्षा को एक्सटेंड किया जा सकता है, डेट को बढ़ाया जा सकता है। अब देखते हैं क्या होता है। फिलहाल के लिए आप लोग आठ तारीख का इंतज़ार करें। आशा करता हूं कि आपको सारे बातें समझ में आ गई होंगी। दोस्तों, इतना दूर तक वीडियो को देखे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।